यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए।
हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं समतापी संपीड़न में आदर्श गैस द्वारा किए गए कार्य, work done by an ideal gas in isothermal compression. चलिए बच्चों देखते हैं। यदि आप ऐसे बहुत सी वीडियो देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो ए, इसी चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर क्लास इलेवन के प्लेलिस्ट थ्योरी वाले को क्लिक करके देख सकते हैं। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और Class-11 के ट्वेल्थ Physics theory पर क्लिक करके देखिए। चलिए बच्चों, सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक फार्मूला हम आपको बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये गैस किए गए कार्य का फार्मूला होता है, क्या गैस पर किए गए बाह्य कार्य का फार्मूला होता है, ठीक है। गैस पर किया गया, गैस पर किया गया बाह्य कार्य, ठीक है, बाह्य कार्य क्या होता फार्मूला इसका बच्चों, आइए देखते हैं, ठीक है। किया गया है ये W बराबर, ठीक बच्चों। अब यहाँ पर बेटा हम V1 ले सकते हैं, ये V2, ठीक, आयतन, प्रारंभिक आयतन और अंतिम आयतन, ठीक है। मान ला V1 प्रारंभिक आयतन, ये अंतिम आयतन, तो ये फार्मूला होता है पी डी वी। तो बच्चों ये प्रक्रम कैसा है, समतापी। क्या है बेटा, समतापी। जब कभी भी समतापी के तो आप ये फार्मूला लगाना, पी वी बराबर आर टी, एक मोल गैस के लिए। कितने मोल गैस के लिए बच्चों, या तो म्यू मोल, म्यू मान लिया मोल गैस के लिए आर टी, ये फार्मूला होता बच्चों। यहाँ से अगर हम पी की वैल्यू निकालें, किसकी वैल्यू, पी की वैल्यू, तो क्या आएगा, म्यू आर टी बटे वी। ये मान यहाँ रखते हैं, पी का मान, पी का मान रखने पर, मान रखने पर, तो बच्चों मान रखो जरा, डब्लू बराबर आएगा V one V two, P का मान क्या है, म्यू आर टी बटे वी और डी वी, यही तो होगा बच्चों। आइए बच्चों इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कैसे करते हैं, क्वेश्चन को बाहर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, म्यू आर टी बाहर ले लिया, वी वन वी टू एक बटे वी, क्या आएगा बच्चों, एक बटे वी डी वी, ठीक है। अब आपको एक फार्मूला हम बताने जा रहे हैं, वो फार्मूला क्या होता है बच्चों, जैसे वन अपॉन अगर एक्स आ जाए डी एक्स के साथ, तो उसे लिखेंगे हम लॉग एक्स। क्या लिखेंगे बच्चों? तो ये फार्मूला है, लॉग एक्स लिखेंगे। क्या लिखेंगे? Log x. सेम उसी प्रकार इस फार्मूले को हम क्या लिखेंगे? डब्लू बराबर म्यू आर टी, इसको लिखेंगे लॉग वी, सरफेस में ई होता है, लॉग वी लिखेंगे और लिमिट अप्लाई करेंगे वी वन से वी टू। क्या अप्लाई करेंगे बच्चों? वी वन से वी टू। अब बच्चों हम यहाँ पर आइए देखते हैं इस सवाल को, लिमिट अप्लाई करने जा रहे हैं, डब्लू बराबर म्यू आर टी, उसके बाद एक बार वी की जगह वी टू रखोगे तो आएगा लॉग वी टू, माइनस लगा के वी की जगह वी वन रखोगे तो आएगा लॉग वी वन आएगा बच्चों। अब डब्लू बराबर हो जाएगा म्यू आर टी, फार्मूला बन जाएगा लॉग वी टू बटे वी वन, ये आ जाएगा फार्मूला बच्चों लॉग वी टू बटे वी वन। बच्चों अब आपको पता है ये बेस में ई होता है, इसे टेन में बदलना है। कभी भी बेस ई को टेन में बदलना होता है तो two point three zero three से गुणा कर दो, तो म्यू आर टी, अब ये लॉग जो बेस में दस यहाँ टेन हो जाएगा, क्या हो जाएगा वी टू बटे वी वन। तो बच्चों ये आपका किए गए कार्य का फार्मूला हो गया समतापी प्रक्रम में, आप इसे नोट कर लें। अब आइए बच्चों इसमें थोड़ा सा हम ये भी कर सकते हैं, जो ये वी है वो पी लिख सकते हैं। कैसे पी लिख सकते हैं आइए देखते हैं। आपने बॉयल का एक नियम पढ़ा होगा, बॉयल का नियम। बॉयल का नियम ये होता है पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू होता है ना। यहाँ से अगर V two upon V one का मान निकालें तो वी टू किधर पी टू किधर ले जाएँ तो क्या आएगा, पी वन बटे पी टू नीचे आ जाएगा, और वी टू को अपनी जगह रहने दो, इसको इसके नीचे लगा दो वी वन को। तो अब आप बताइए बहुत ध्यान से, V two upon V one को क्या लिख सकते हैं, P one upon P two लिख सकते हैं। तब ये आपका फार्मूला आएगा डब्ल्यू बराबर two point three zero three mu R T log ten. बताना बेटा V two upon V one का मान रख दें यहाँ पर, क्या है पी वन बटे पी टू, ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये फार्मूला है, ठीक बच्चों, ये दोनों फार्मूला एक ही है, आप इसे नोट कर लो।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।